Dear ICSE and ISC student 2022 के बोर्ड एग्जामिनेशन वाले आईसीएसई क्लास टेंथ के हिस्ट्री एंड सिविक्स पेपर के एग्जामिनेशन के ठीक बाद और थर्ड नवंबर को होने वाले हिंदी के पेपर आईसीएसई क्लास टेंथ के पहले CISCE ने कई स्टेप लेने की बात कही है। ये बातें क्वेश्चन पेपर जो होम बेस्ड सेंटरों पर चेकिंग हो रही है उसको लेकर है, जो कि आईएससी के जितने भी एग्जामिनेशन कंडक्ट हो रहे हैं, बिजनेस स्टडीज वगैरह जो भी हुए हैं, उन सब पर इंप्लीमेंट कर दिए जाएंगे। और ये ICSE class tenth and ISC class twelfth के स्टूडेंट को बहुत ज्यादा प्रभावित करेंगे। सबसे बड़ी बात है कि जिस दिन इन क्वेश्चन पेपर को कंडक्ट किया जाएगा, यानी कि क्वेश्चन पेपर कम आंसर बुकलेट जो सोशल स्टडीज के पेपर कंडक्ट हुए सेकेंड नवंबर को या थर्ड नवंबर को आईसीएसई के हिंदी पेपर कंडक्ट होंगे, उसी दिन इनके मार्क्स को CISCE के पोर्टल पर अपलोड करना कंपलसरी था। लेकिन जिस तरह से इंग्लिश पेपर वन के एग्जामिनेशन कंडक्शन के बाद इंटरनेट के ग्लिचेज आए और ये पेपर ठीक ढंग से नहीं कंडक्ट हो पाए, उसके रिजल्ट की अपलोडिंग में प्रॉब्लम आई है, तो उस दिन मेरी भी जिम्मेवारी बढ़ा दी गई कि कहा गया कि आप इस पूरे जिम्मेवारी को लीजिए, थोड़े से गड़बड़ियां हो गई है। तो अब एक्स्ट्रा बर्डन जो स्कूलों के द्वारा जो सीनियर मोस्ट टीचरों पर डाल दिया जा रहा है, इसके कारण ये है कि सही मार्क्स की अपलोडिंग के साथ साथ स्टूडेंट के बेनिफिट में प्लस माइनस फाइव मार्क्स को देने की बात CISCE ने अपने एंड से कही है। इस पर कॉपी चेकिंग, इवैल्यूएटर, एग्जामिनर को लेकर कुछ लेना देना नहीं है। यहाँ पर कहा यह जा रहा है कि अगर किसी के मार्क्स बहुत ज्यादा कम आए हैं और उसके स्कूली लेवल के मार्क्स बेहतर हैं, तो वहां पर इस तरह के अकोमोडेशन की बातें की जा सकती हैं। हालांकि इसको लेकर कितने कंफर्मेशन है और कौन से रूल है अभी पता नहीं चले हैं। थर्ड बात बताई गई है, हिंदी के एग्जामिनेशन आईसीएसई क्लास टेंथ के थर्ड नवंबर को कंडक्ट होने के ठीक पहले कॉपी की चेकिंग, खास करके लैंग्वेज पेपर या फिर हिस्ट्री, सिविक्स, ज्योग्राफी में किसी तरह के क्वेश्चन पेपर में एरर हो जाते हैं, वहां पर दो से ज्यादा आंसर संभव है और ये बात CISCE ने खुद ओपनली एक्सेप्ट किए हैं। तो कहा है कि उस कंडीशन में जब कॉपी की चेकिंग हो रही हो क्वेश्चन कम आंसर बुकलेट को, उस दौरान टीचर जो कॉपी को चेक कर रहे हो काफी लिबर्टी से स्टूडेंट को मार्क्स दे सकते हैं। यहाँ पर यह बात टीचरों पर छोड़ी गई है। यहाँ पर कहा गया है कि स्कूल के सुपरिटेंडेंट होंगे, एग्जाम कंडक्टर होंगे, यानी कि एग्जामिनर जो कॉपी को चेक करते हैं, उनको इंस्ट्रक्शन दिया जाएगा कि वे इसी तरह से मॉडरेट वे में कॉपी को चेक करें और स्टूडेंट को लिबरल वे में मार्क्स अवार्ड करें। यहाँ पर यह बातें कही गई हैं कि स्टूडेंट के फेवर में कई सारे सिचुएशन जाते हैं। कई बार दो ऑप्शन जो करेक्ट लग रहे थे इंग्लिश पेपर वन को लेकर और मार्क्स की अपलोडिंग अगर सेम डे नहीं हो पाती है, जैसे इंग्लिश पेपर वन के एग्जामिनेशन कंडक्शन के बाद मार्क्स की अपलोडिंग उसी दिन नहीं हुई थी, तो उसके अगले दिन मॉर्निंग में ये एक मार्क्स के अपलोडिंग यानी कि कॉपी के करेक्शन की बातें होंगी। और इसको लेकर भी CISCE ने काफी सारे अपने कंसर्न को स्कूलों को बता दिए हैं। बहुत सारी बातें कॉन्फिडेंशियल होने के कारण आपसे शेयर नहीं किए जा सकते, लेकिन जो बातें आपके काम की थी जिससे कि आपके एग्जामिनेशन में 40 out of 40 marks ICSE and ISC के स्टूडेंट को प्राप्त होगा, थोड़े बहुत आप समझ लीजिए कि वरी होने की एकदम जरूरत नहीं है। स्टूडेंट के फेवर में बहुत सारे सिचुएशन जा रहे हैं और रिजल्ट को लेकर भी काफी कुछ डिस्कशन होगा। तो एक थम्स अप इस वीडियो पर बनता है और बाकी bye for now, thank you.